Hello students, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 6 या 11 EXERCISE 5.4 के लिए। X and y दो कंडीशंस दे रखी है और आपको यहाँ पर पुट करके उनका सॉल्यूशन निकालना है। तो सबसे पहले x equals to a t plus one by t है, इसका डिफरेंशिएट करेंगे हम with respect to x, sorry t, dx upon dt निकालो। A कांस्टेंट है, 1 का d, t का 1 हो जाएगा और मैंने बताया 1 बाई टी का क्या होता है, हमेशा minus one by t square. ये मैं पीछे सिखा सकूँ आपको कैसे निकालते हैं ना। टी ऊपर जाएगा माइनस वन, माइनस वन आगे आया, टी की पावर माइनस वन का minus one, one upon t square. इधर देखो y equals to a t minus one by t, differentiate with respect to t, dy upon dt, t का वन, वन बाई टी का minus one by t square, तो plus one by t square हो गया। यहाँ तक समझ में आ गया। इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं अपन, dx upon dt equals to a, LCM ले लेंगे t square minus one upon t square. यहाँ भी यही करो, dy upon dt, इसको और सिंप्लीफाई करो, t square plus one upon, निकालना क्या है, dy by dx, divide both of them, तो dy upon dt, dx upon dt, इसको इधर, तो t square plus one upon t square, t square minus one upon, क्या बचा फाइनली देख लो, ये वैल्यू जाएगी सबसे ऊपर टी स्क्वायर और टी स्क्वायर माइनस वन, तो टी स्क्वायर प्लस वन और टी स्क्वायर माइनस वन, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन आ गई। टी स्क्वायर से टी स्क्वायर कैंसिल हो गया। यहाँ तक समझ में आ गया। अब इसका डबल करना है, आ जाओ, dy upon dx equals to t square plus one और टी स्क्वायर माइनस वन। अब आप अगेन डिफ्रेंशिएट करेंगे विथ रेस्पेक्ट टू x। अब ध्यान देना थोड़ा सा, d square y by d x square equals to, ये u अपॉन v से होगा। तो कैसे करते हैं, पहले u का डेरिवेटिव करेंगे और v यानी नीचे वाली वैल्यू को एज इट इज माइनस, इस बार इसका डेरिवेटिव करेंगे और इस वैल्यू को एज इट इज अपॉन में टी स्क्वायर माइनस वन इसका whole square. T square plus one का डेरिवेटिव कैसे होगा, ऑब्वियसली बात है टू टी, और टी का भी डेरिवेटिव होगा यानी कि d t upon d x. अब देखो ये एक्स के रेस्पेक्ट में, इसीलिए समझ में आया। यहाँ है आपके पास t square minus one as it is, इधर आ जाओ, इसका कितना होगा टू टी और d t upon d x, one का तो जीरो हो जाएगा, और फिर टी स्क्वायर प्लस वन।
और अपॉन में टी स्क्वायर माइनस वन इस पे होल स्क्वायर। यहाँ तक समझ में आया? अब ध्यान देना, d square y by d x square, इसमें से मैं कॉमन ले सकता हूँ ये दोनों वैल्यूज है ना, तो two t d t upon d x अगर मैंने कॉमन निकाला तो बचा के अंदर t square minus one minus t square minus one, cancel out. क्या बच गया फाइनली वो देखना, d square y by d x square equals to two t dot, देखो क्या है यहाँ पर d t upon d x. अब d t upon d x की वैल्यू देखो, ये वैल्यू है, इसका यूज कर सकते हैं, पहले लिख देता हूँ, एक काम करता हूँ d t upon d x, एक second, d t upon d x minus two upon t square minus one और इस पे होल स्क्वायर। अब इक्वेशन वन हमने फाइंड करी थी d x upon d t की, क्या थी वैल्यू उसकी, a t square minus one one upon में टी स्क्वायर। तो अपन इसी का यूज करते हैं यहाँ पर, बट एक चीज ध्यान देना आप, यहाँ d t upon d x है, d t upon d x के लिए इसको उल्टा कर दो आप, है ना, समझ गए। तो ए ये वाली वैल्यू भी नीचे चल जाएगी, नीचे वाली ऊपर आ जाएगी, है ना। तो एक सेकंड, टी स्क्वायर तो आ गया ऊपर और ये वैल्यू आ गई है नीचे ए और टी स्क्वायर माइनस नहीं, ये ऐसे थी वैल्यू, तो d t upon d x के लिए इसको उल्टा कर दिया, ठीक है। यहाँ हो गया minus two upon t square minus one whole square. अब क्या होगा इसमें, मल्टीप्लाई माइनस फोर, टू टू ज़ा फोर, टी और टी कितना हो गया टी क्यूब, और अपॉन में क्या हो गया ए टी स्क्वायर माइनस। अब देखो यहाँ वैल्यू वन दे रखी है आपको, ठीक है, और यहाँ value t square minus one कितना हो जाएगा, क्यूब हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक सभी को, ठीक है। लास्ट वैल्यू क्या थी हमारे पास, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, ये माइनस वाली वैल्यू थी आपके पास डी स्क्वायर वाई वाली, तो बताओ क्लियर है यहाँ तक। तो ये हमने वैल्यू फाइंड कर दी है d square y upon d x square की, ठीक है। तो ये वैल्यू आ गई है अपने पास फाइनली, ओके कूल। अब दो वैल्यूज का यूज लेना है मुझे, इसका और d y by d x का, इस इक्वेशन के लिए। आ जाओ, देखो इक्वेशन क्या है मेरे पास, y square dot d square y by d x square plus x d y by d x minus y, है ना, एल एच एस। और दो मैंने इक्वेशन निकाली है, d y upon d x की इक्वेशन क्या फाइंड करी है, देखो मैंने टी स्क्वायर प्लस वन T square minus one और d square y by d x square, इसकी इक्वेशन फाइंड क्या करिए पीछे, minus four t cube, four t cube upon a, ठीक है। अब क्या करना है, इस y की जगह इस वैल्यू को पुट करो, इस x की जगह इसको पुट करो, इसकी जगह इसको, इसकी जगह इसको, इसकी जगह इसको, सब वैल्यूज पुट कर दो एक साथ। आ जाओ। अब देखो y पे स्क्वायर लगा हुआ है तो इस पे स्क्वायर लगेगा, लेकिन स्क्वायर कैसे लगेगा, a पे स्क्वायर लगेगा अलग से, और इसको भी ओपन कर देते हैं एलसीएम लेके, तो ये equation t square minus one upon t फिर स्क्वायर हो जाएगी। समझ में आया क्या? देखो मैंने कैसे क्या किया यहाँ पे, इसको मैंने क्या कर दिया है, एलसीएम लेके t square minus one upon t कर दिया, फिर इस पे स्क्वायर लगा दिया। अब मेरे इसकी वैल्यू भी तो पुट करो, ये रही minus four t cube upon a t square minus one का क्यूब, ठीक है। अब प्लस एक्स, एक्स की वैल्यू कौन है, ये रही है ए, यहाँ पर भी t square plus one upon t है ना, एलसीएम ले लिया। फिर dy by D x की value t square plus one t square minus one, ठीक है। फिर माइनस वाई, फिर से y की value t square minus one upon t. अब मुझे बताओ यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत है क्या? क्या करें, अब जो कट रहा है उसको काट दो। देखो टी स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर है, टी स्क्वायर माइनस वन पे क्यूब है, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो ये फाइनल इक्वेशन ऐसे हो जाएगी, मैं अलग से लिख देता हूँ इसको, टी स्क्वायर माइनस वन पे स्क्वायर और नीचे टी पे स्क्वायर, अलग अलग लिख रहा हूँ सेपरेटली, है ना, आपको क्लियरली दिखेगा थोड़ा। मल्टीप्लाई, आ, ये वैल्यू हो गई है आपके पास माइनस फोर टी क्यूब अलग से, और ये a t square minus one का क्यूब प्लस यहाँ देखो t square plus one upon t, t square plus one upon t square minus one, ये नहीं कैंसिल होगा, टी स्क्वायर माइनस वन और ये टी। अब देखो इसमें कट करने वाली वैल्यू कौन कौन सी है, टी स्क्वायर से ये चला गया तो ओनली एक टी बचा, ठीक है। इस पूरे से ये कैंसिल आउट हो गया तो केवल एक सिंगल बच गया आपके पास, है ना, एक स्क्वायर से एक ए चला गया। अब देखो क्या बचा, यहाँ ऊपर दो ए थे, एक ए बच गया, ये पूरा कैंसिल आउट हो गया, माइनस फोर बच गया, टी क्यूब से टी स्क्वायर चला गया तो एक टी बच गया। अपॉन में आ जाओ, टी स्क्वायर पूरा चला गया, ए पूरा चला गया और क्यूब था तो t square minus one single बच गया, plus a t square plus one t square plus one ही स्क्वायर आ जाएगा। नीचे देखो t t square minus one, अरे यार बैटरी लो गई इस लैपटॉप की, एक सेकेंड, ओके हाँ, तो कहाँ पहुंच गए अपन, t square minus one upon t, ठीक है ओके। तो अब इस पूरी इक्वेशन को लेके चलते हैं अपन नेक्स्ट स्लाइड में। Wait a minute, wait a minute, wait a minute.
इसको कर देते हैं ऊपर। ओके हाँ भाई, तो कहाँ पहुंच गए अपन? अब इसमें से निकालते हैं कुछ कॉमन। तो देखो एक तो ए ए ए आपके पास कॉमन आ जाएगा, है ना, और टी स्क्वायर माइनस वन इन दोनों में है केवल, लेकिन इसमें नहीं है। तो फिर क्या करें, फिर एक काम करो पूरे का एलसीएम ले लो और भी बेस्ट हो जाएगा मामला। देखो वैल्यूज क्या बच गई है हमारे पास यहाँ पर, आ, ये वैल्यू हो गई हमारे पास, नीचे जो तीनों की वैल्यूज दिख रही है आपको, इन तीनों की वैल्यूज के अंदर आप फोकस करोगे इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को, इस इक्वेशन को। अगर इन दोनों को अपन कंबाइन कर देते हैं तो ये इक्वेशन बन जाएगी क्या, या तो तीनों का एलसीएम ले लो एक साथ, ठीक है, या फिर आप दो को सेपरेटली सेपरेटली सॉल्व कर लो, या तो इन दोनों को या फिर इन दोनों को, ठीक है। जैसे मान लो अगर मैं ये वैल्यू सॉल्व करता हूँ, देखो फोर ए टी कब आएगा, जब मैं यहाँ पर ए प्लस बी लगा दूँ तो फोर ए टी आ सकता है, आ सकता है। देखो कैसे, आ, इसके अंदर अपन पहले एलसीएम ले लेते हैं। चलो एलसीएम कितना आएगा, टी और T square minus one LCM आ जाएगा, ठीक है, टी और T square minus one LCM आ जाएगा इसका। अब इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, ऊपर क्या बचेगा ए और टी स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर। ओपन करो इसको, टी की power four plus one plus two T square minus T से टी कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। अगर टी से टी कैंसिल आउट हो गया तो टी स्क्वायर माइनस वन इससे मल्टीप्लाई होगा। समझे कैसे किया? इसको अब पूरे को लिख देते हैं अपन एक साथ, इस पूरे को ओपन कर दो आप, एक काम करो टी की power four A plus A plus two A T square, okay, इसको भी ओपन कर दो, टी की पावर फोर तो माइनस टी की पावर फोर ए, यहाँ प्लस वन होगा, माइनस वन हो जाएगा, यहाँ माइनस का टू आएगा तो ये इससे मल्टीप्लाई होके प्लस का टू ए टी स्क्वायर, नीचे है T T square minus one. अब देखो क्या कैंसिल आउट हो रहा है, T four T four T four T four, ठीक है, क्या बचा minus four A T on T square minus one, four A T square upon T T square minus one, एक टी से एक टी चला गया। अब क्या बचा मेरे पास फाइनली देखना, minus four A T upon T square minus one और plus four A T T square. भाई ऊपर टी स्क्वायर था ना तो एक से टी से चला गया, कैंसिल आउट। अब ये दोनों भी कैंसिल आउट हो गए, कितना हो गया जीरो। ये लो, ये हो गया R H S, L H S equals to R H S. Hence थोड़े से लेंदी है क्वेश्चंस, बट मान के चलो आप, अगर आप एक बार कंसेप्ट डेवलप कर लो, बता रहा हूं मैं थ्री से फोर मार्क्स के आते हैं ये क्वेश्चंस, एक ही बार में आपके फोर नंबर पक्के।
तो मतलब बस आपको ध्यान रखना है फॉर्मूलाज का, जो बहुत ही माइनर फॉर्मूलाज हैं, इसमें ज़्यादा तो है नहीं, कैलकुलेशन वाला पार्ट है, बस आपको DIFFERENTIATION इंटीग्रेशन अच्छे से कंसेप्ट होना चाहिए। तो ये चैप्टर DIFFERENTIATION का है, तो इससे रिलेटेड ही है आपका एप्लीकेशंस एंड इंटीग्रेशन वाला पार्ट, तो ये स्ट्रॉन्ग नहीं होगा तो वहां तो दिक्कत आनी है, ठीक है। आई होप क्लियर क्वेश्चन हो गया होगा ये, और डाउट लगे आप कमेंट्स में मुझे जरूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, क्वेश्चन नंबर सेवन पे, तब तक के लिए गुड बाय।